Hello everyone, मेरा नाम राजीव है and welcome to this video. So Java series के इस वीडियो में हम user input की बात करने वाले हैं। लास्ट वीडियो में हमने देखा था दो नंबर को ऐड करने का प्रोग्राम और तीन नंबर का एवरेज फाइंड करने का प्रोग्राम, बट इन दोनों प्रोग्राम में हमने वैल्यू डायरेक्ट प्रोग्राम में ही स्टोर कर लिया था। जैसे वेर वन में टेन स्टोर कर लिया, वेर टू में ट्वेंटी स्टोर कर लिया, ठीक है। अब इस प्रोग्राम में हम देखने वाले हैं कि हम यूजर से इनपुट कैसे ले सकते हैं। मतलब हमारा प्रोग्राम एक कैलकुलेटर की तरह वर्क करे। जो नीचे टर्मिनल है, हम यहाँ से नंबर एंटर करें, जो भी नंबर हमें एंटर करना है, और हमारा कंप्यूटर वो नंबर को ऐड करके हमको फाइनल रिजल्ट बता दे। सो, इसको हम क्या बोलते हैं, user input. तो एक तरीका तो ये है कि डायरेक्ट तुम प्रोग्राम में ही वैल्यू को स्टोर कर सकते हो वेरिएबल के अंदर, जैसा मैंने पिछले वीडियो में किया था। सो java लैंग्वेज, java के सीरीज़ का अगर बा, बाकी वीडियोस तुमने नहीं देखा है तो जाके पूरा सीरीज़ है, अब तक मैं नौ वीडियो डाल चुका हूँ, ये सीरीज़ जाके देख लो और उसके बाद इस वीडियो को कंटिन्यू करो। और अगर सिर्फ सिर्फ तुम user input सीखना चाहते हो तो ठीक है, इस वीडियो को देख सकते हो। सो स्टार्ट करते हैं। सो java में user input हम कैसे लेंगे, तो पहले ये समझो कि java लैंग्वेज में हर काम हम मेथड की हेल्प से करते हैं, ठीक है। तुम्हें अगर java में कुछ भी करना है तो उसके लिए तुम्हें मेथड यूज करना पड़ेगा। मेथड की पहचान क्या है कि कोई भी नाम अगर लिखा हुआ है और उसके आगे पैरेंथेसिस ओपन क्लोज है, मे भी हो सकता है पैरेंथेसिस के अंदर कुछ लिखा हो या ना लिखा हो, किसी भी नाम के आगे अगर पैरेंथेसिस ओपन क्लोज है तो उसको हम मेथड बोलते हैं। जैसे प्रिंट एलन, प्रिंट एलन भी एक मेथड है और ये प्रिंट एलन क्या काम करता है, जो भी इसके अंदर हम लिखते हैं उसको यहाँ टर्मिनल में प्रिंट कर देता है। उसी तरह मैथ डॉट पावर का शायद यूज किया होगा तुमने, तो मैथ डॉट पावर भी एक मेथड है जो पावर कैलकुलेट करने का काम करता है, ठीक है। सो इसी तरह java में एक और मेथड दिया हुआ है और उस मेथड का नाम है नेक्स्ट आईएनटी। नेक्स्ट आईएनटी क्या करता है, इंटीजर टाइप का नंबर यूजर से इनपुट लेता है, ठीक है। सो हम जिस मेथड का यूज करने वाले हैं उसका नाम है नेक्स्ट आईएनटी। नेक्स्ट आईएनटी क्या करता है, इंटीजर टाइप का इनपुट लेता है। इसी तरीके से एक और मेथड है जिसका नाम है नेक्स्ट डबल, और नेक्स्ट डबल किस तरीके क्या करता है, पॉइंट वाला नंबर इनपुट लेता है। उसी तरह एक और मेथड है next a single word string input लेता है। सो बट अभी तुम्हें नेक्स्ट आईएनटी पे ध्यान देना है, बाकी ना समझ में आया तब भी कोई दिक्कत नहीं। अब इतना जानो, java में जो भी मेथड्स होते हैं वो class के अंदर रहते हैं, ठीक है। java में जो भी मेथड्स होते हैं, मान लो ये सारे एस्ट्रिक मेथड्स हैं, तो सिमिलर टाइप के मेथड्स एक ग्रुप में रहते हैं जिसको हम class बोलते हैं। और उसी तरीके से जो सिमिलर टाइप के क्लासेस होते हैं, जो भी सिमिलर टाइप के क्लासेस हैं, हर class में बहुत सारे मेथड्स होंगे, वो सिमिलर टाइप के क्लासेस भी एक ग्रुप में रहते हैं और उस बड़े ग्रुप को हम पैकेज बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम उसको? पैकेज बोलते हैं। अब जावा में बहुत सारे पैकेज हैं, जैसे आईओ एक पैकेज है, यूटिल एक पैकेज है, और हर पैकेज में बहुत सारे क्लासेस हैं, हर क्लास में बहुत सारे मेथड हैं। तो यहाँ पे एक मिनट मुझे इसे हटा लेने दो, जस्ट गिव मी फाइव सेकेंड। थोड़ा सा मेरा सिस्टम स्लो है इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है। सो, अभी हम जिस मेथड का यूज करने वाले हैं उस मेथड का नाम क्या है? नेक्स्ट आईएनटी। और नेक्स्ट आईएनटी मेथड हमारा जिस क्लास के अंदर रहता है उस क्लास का नाम है स्कैनर। सो, हमारा जो नेक्स्ट आईएनटी मेथड है ये जिस क्लास के अंदर रहता है उस क्लास का नाम है स्कैनर। और ये स्कैनर क्लास जिस पैकेज के अंदर रहता है उस पैकेज का नाम है यूटिल। ठीक है। सो स्कैनर class जिसका पैकेज के अंदर रहता है उसका नाम क्या है? यूटिल। अब यूटिल में और भी क्लासेस हैं, जैसे एक क्लास है स्ट्रिंग टोकेनाइजर, स्ट्रिंग टोकेनाइजर, उसके अंदर भी बहुत सारे मेथड्स हैं। ठीक है। सो, अब हमें user input लेना है, तो पहले तो जो मैंने कल प्रोग्राम लिखा था मैं इसको हटा दे रहा हूं यहां से। ठीक है, जो मैंने पहले प्रोग्राम लिखा था इसको मैं यहां से हटा दे रहा हूं। अब अगर हमको user input लेना है, मान लो दो इंटीजर नंबर तुम्हें रीड करना है, ठीक है, और दोनों को ऐड करके प्रिंट करना है, तो प्रोग्राम में बिल्कुल टॉप पे हम क्या करेंगे, यूटिल नेक्स्ट आईएनटी मेथड किस क्लास के अंदर है? स्कैनर के अंदर। स्कैनर किस पैकेज के अंदर है? यूटिल पैकेज के अंदर। तो हम बिल्कुल टॉप पे जब भी नेक्स्ट आईएनटी का तुम्हें यूज करना होगा एक लाइन लिखेंगे, import java dot util dot asterisk. ठीक है, ये लाइन हमने क्यों लिखा? बेसिकली हमने यहां पे यूटिल पैकेज को इंपोर्ट किया। ठीक है, इंपोर्ट करने का मतलब अभी सिर्फ ये समझो कि हमने अपने सिस्टम को ये बताया कि हम जिस एक मेथड का आगे यूज करने वाले हैं जो तुम्हें यूटिल पैकेज के अंदर मिलेगा। ठीक है, फाइन। उसके बाद हम मेन मेथड में आएंगे। अब मेन मेथड में हमें जावा को ये बताना पड़ेगा कि भाई यूटिल पैकेज के अंदर किस क्लास में मुझे जाना है जहां पे नेक्स्ट आईएनटी मेथड मिलेगा। तो कौन सा क्लास है? स्कैनर class. तो यहां पे हम लिखेंगे स्कैनर, फिर एक वेरिएबल ले लो, मैं एस सी ले लेता हूं, तुम कुछ भी ले सकते हो, एक्स वाई जेड कुछ भी। Scanner S C assign with new scanner, new scanner, और उसके बाद हम पैरेंथेसिस में लिखेंगे सिस्टम, सिस्टम का एस अपर केस में होगा, ध्यान देना, सिस्टम डॉट इन, और स्कैनर का एस भी अपर केस में होगा। सो, यहां पे इस लाइन में हम कर क्या रहे हैं, इस लाइन में हम स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बना रहे हैं। अगर ऑब्जेक्ट नहीं पता तो सिंपल ये समझ लो, इस लाइन में हम अपने कंप्यूटर को बोल रहे हैं कि भाई जब तुम यूटिल पैकेज के अंदर जाओगे तो वहां पे जो मेथड हम यूज करने वाले नेक्स्ट आईएनटी वो स्कैनर क्लास के अंदर मिलेगा। अब हमें दो नंबर इनपुट लेना है इंटीजर टाइप का, तो उन दोनों नंबर को स्टोर करने के लिए दो वेरिएबल चाहिए, तो हम दो वेरिएबल ले लेते हैं ए कॉमा बी, और दोनों में इंटीजर स्टोर करना है तो इन दोनों के पहले आईएनटी। अब ये आईएनटी क्यों यूज करते हैं पिछले वीडियो में मैंने बताया है, नहीं पता तो पिछला वीडियो जाके देख लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
सो ए और बी और एक और वेरिएबल चाहिए, दोनों नंबर को ऐड करेंगे, जो रिजल्ट आएगा उसको स्टोर करने के लिए। तो मैं वेरिएबल का नाम ले लेता हूं रिजल्ट, तुम कुछ भी दे सकते हो, ठीक है, फाइन। अब हम क्या करेंगे, अब हमें नंबर इनपुट लेना है, तो पहले मैं यहां पे एक मैसेज प्रिंट कर देता हूं, system dot out dot print L N. Message compulsory नहीं है, चाहो तो मत प्रिंट करो, कोई दिक्कत नहीं है। Enter the first number, enter the first number, then उसके बाद सेमी कॉलन, और फिर ए हमने ऊपर लिया है ना, तो ए असाइन विथ स्कैनर के बाद कौन सा वेरिएबल लिया है हमने, एस सी, तो हम लिखेंगे एस सी। अगर हमने एक्स लिया होता तो हम एक्स लिखते, dot next I N T. Next I N T में स्पेस नहीं होगा, I N T का आई अपर केस में होगा, ध्यान देना। उसके बाद एक और नंबर हमें इनपुट लेना है, तो फिर से एक और मैसेज प्रिंट कर देते हैं, system dot out dot print L N enter the second number, ठीक है। और इसके बाद अब बी में इनपुट लेना है, तो B assign with S C dot next I N T. ये हमने दो नंबर इनपुट ले लिया। अब देखो यहाँ पे होगा क्या, हमारा जावा का प्रोग्राम रन कैसे करता है, line by line from top to bottom. तो कंप्यूटर एक एक लाइन को रीड करेगा, जब इस लाइन पे आएगा system dot out dot print L N enter the first number, तो यहां टर्मिनल में एक मैसेज प्रिंट कर देगा, enter the first number, enter the first number. फिर एल एन लगा है प्रिंट में, तो लाइन चेंज करके नीचे चला जाएगा। फिर जब अगला लाइन रीड करेगा A assign with S C dot next I N T, तो S C dot next I N T अब अपना काम करेगा, कंप्यूटर को यहीं पे रोक देगा। और तुम यहाँ टर्मिनल में देखोगे कि यहाँ पे कंप्यूटर तुमसे इनपुट मांग रहा है, कर्सर तुम्हें ब्लिंक करता हुआ टर्मिनल में दिखेगा, इस टर्मिनल में। और तुम जैसे ही कोई नंबर एंटर करोगे, सपोज तुमने 15 एंटर कर दिया, तो नेक्स्ट आईएनटी क्या करेगा, इस 15 को लाके कहां स्टोर कर देगा, ए में स्टोर कर देगा, ठीक है। आई होप इतना समझ में आ गया होगा। सो, हमारा नेक्स्ट आईएनटी 15 को ए में स्टोर करेगा, उसके बाद फिर कंप्यूटर आगे बढ़ेगा। फिर अगला लाइन क्या है, एंटर द सेकंड नंबर, तो फिर से मैसेज शो कर देगा, enter the second number, enter the second number. फिर कंप्यूटर नीचे बढ़ेगा तो फिर से नेक्स्ट आईएनटी आ गया, तो फिर यहां पे कर्सर तुम्हें दिखेगा टर्मिनल में, और कंप्यूटर फिर इसी लाइन पे रुका रहेगा कि नंबर एंटर करो। सपोज हमने 20 एंटर कर दिया, तो हमारा नेक्स्ट आईएनटी क्या करेगा, जैसे ही कीबोर्ड से एंटर दबाएंगे 20 को लाके बी में स्टोर कर देगा। सो आई होप इतना समझ में आ गया होगा। अगर तीन नंबर में इनपुट लेना होता तो हम तीन बार नेक्स्ट आईएनटी का यूज करते और तीन वेरिएबल लिए होते, ठीक है। अब हमें क्या करना है, दोनों नंबर को ऐड करके प्रिंट कर देना है। तो बिल्कुल वैसे ही करेंगे हम जैसे पिछले वाले प्रोग्राम में हमने किया था, दो नंबर को ऐड करके प्रिंट, उसमें कोई डिफरेंस नहीं होगा। तो हम लिखेंगे रिजल्ट किसमें स्टोर करने वाले हैं हम, रिजल्ट वेरिएबल में। So result Assign with A plus B, क्योंकि ये में हमारा पहला नंबर है, बी में दूसरा नंबर है। अब प्रिंट करना है तो प्रिंट करने का काम कौन करता है, system dot out dot print L N. तो system dot out dot print L N और एक मैसेज दे देते हैं हम, सम ऑफ टू नंबर्स, जो डबल कोटेशन में लिखे हैं वो मैसेज होता है, एग्जैक्ट वही प्रिंट कर देगा। फिर रिजल्ट की वैल्यू प्रिंट करनी है तो उसको डबल कोटेशन में नहीं लिखेंगे, डबल कोटेशन के बाहर। अगर डबल कोटेशन में लिखेंगे तो रिजल्ट ही प्रिंट कर देगा, R E S U L T. फिर मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि अगर हम डबल कोटेशन में मैसेज लिखे हैं और उसके बगल में अगर हम कोई वेरिएबल की वैल्यू प्रिंट कर रहे हैं तो दोनों के बीच में प्लस लगा देंगे, प्लस। ये हमारा प्रोग्राम हो गया। अब इस प्रोग्राम को हम सेव करते हैं और फिर इस प्रोग्राम को रन करते हैं। सो टर्मिनल में आते हैं। अब यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, पहले कंपाइलर को बुलाएंगे। सो जावा सी, प्रोग्राम का नाम क्या है, A B C dot Java. So A B C dot Java enter. फिर क्या लिखेंगे हम, जावा इंटरप्रेटर का नाम, फिर प्रोग्राम का नाम। सो ए बी सी एंटर करते हैं। अब देखो एंटर द नंबर, ए वाला आउटपुट किस लाइन से आया, ए वाला आउटपुट आया लाइन नंबर एट से, यहां से एंटर द नंबर, ठीक है। फिर जैसे ही कंप्यूटर नीचे बढ़ा नेक्स्ट आईएनटी आ गया, तो नेक्स्ट आईएनटी, अब देखो यहाँ पे कर्सर दिख रहा है, एंटर द फर्स्ट नंबर के नीचे इनपुट मांग रहा है, तो नंबर मैं एंटर करता हूं 14। अब जैसे ही मैं कीबोर्ड से एंटर करूंगा तुरंत हमारा कंप्यूटर क्या करेगा, नेक्स्ट आईएनटी 14 को ले जाके ए में स्टोर कर देगा। फिर आगे बढ़ेगा और मैसेज प्रिंट कर देगा एंटर द सेकंड नंबर। देखो एंटर द सेकंड नंबर, और फिर अब ए वाला नेक्स्ट आईएनटी काम कर रहा है। अब मैं नंबर एंटर करता हूं 58, सो 58 प्लस 14 कितना आना चाहिए, 60, 70, 72। देखो एंटर करते हैं, sum of two numbers equal to two equal 72। अब देखो ये प्रोग्राम कितना सही है, हमें अब जितनी बार रन करेंगे हम अलग अलग नंबर एंटर कर सकते हैं। फिर से रन करते हैं प्रोग्राम को। प्रोग्राम में कोई चेंज नहीं किए हैं तो ए बी जावा सी वाला लाइन लिखने का जरूरत नहीं है, डायरेक्ट कंपाइल इंटरप्रेट करो, java program name enter, पहला नंबर फोर, दूसरा नंबर सेवन, देखो sum of two numbers equal to eleven. फिर से पहला नंबर फाइव, दूसरा number nine, so sum of two numbers equal to fourteen. So I hope clear हो गया होगा कि हम user input कैसे लेंगे। अगर मान लो तुम्हें पॉइंट वाला नंबर इनपुट लेना है फिर क्या करोगे, जैसे मान लो कि हमें दो नंबर इनपुट लेना है पॉइंट में, ठीक है, डेसिमल नंबर इनपुट लेना है, रियल नंबर जो पॉइंट में होता है, तो फिर क्या करेंगे, तो अब देखो इस प्रोग्राम में क्या चेंज करना पड़ेगा। सबसे पहले तो जो तुम्हारा वेरिएबल है पॉइंट वाला नंबर स्टोर करना है तो डबल टाइप का वेरिएबल लेना होगा, तो डबल, और मैं ले लेता हूं ए बी और रिजल्ट, सेम नाम का वेरिएबल ले लेता हूं, ठीक है। फिर मैसेज हमारा वही रहेगा पहला, enter the first number, enter the first number, और अब यहां पे नेक्स्ट आईएनटी की जगह स्कैनर class का एक दूसरा मेथड यूज करेंगे जिसका नाम क्या है, नेक्स्ट डबल। फिर ये मैसेज भी उसी तरीके से रहेगा, एंटर द सेकंड नंबर, और यहां पे हम क्या लिखेंगे, नेक्स्ट आईएनटी की जगह नेक्स्ट डबल। फिर दोनों नंबर को ऐड करेंगे ए और बी को, और ए और बी किसमें स्टोर हो जाएगा, रिजल्ट वेरिएबल में। रिजल्ट वेरिएबल भी डबल टाइप का है। अब भाई ए और बी पॉइंट में है तो दोनों का सम भी पॉइंट में आएगा। अगर पॉइंट में कोई वैल्यू नहीं हुई तो पॉइंट जीरो आएगा, बट आएगा पॉइंट में ही। फिर हमने प्रिंट कर दिया। तो चलो इस प्रोग्राम को रन करते हैं हम, सेव, रन करते हैं, कंपाइल करते हैं क्योंकि हमने प्रोग्राम में चेंज किया है। फिर रन करते हैं, सो जावा एबीसी। अब देखो एंटर द फर्स्ट नंबर 45.36 मैं दे देता हूं, enter, enter the second number 21.41। ये देखो sum of two numbers equal to 66.77। अब एक चीज का ध्यान रखना कि सपोज अगर यहाँ पे इनपुट मांग रहा है, तुमने सिर्फ 4 दिया, पॉइंट में तुमने कुछ दिया ही नहीं, तब क्या होगा? तो नेक्स्ट डबल क्या करेगा, 4 में खुद ही से पॉइंट जीरो लगा देगा। देखो 4 और मैं यहाँ पे 6, बस 6 देता हूं, तो यहाँ पे नेक्स्ट डबल इसको क्या कर देगा, 6.0। अब देखो रिजल्ट क्या आएगा, 10.0। सो आई होप क्लियर हो गया होगा कि स्कैनर class की हेल्प से हम user input कैसे लेंगे। अगले वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम बफर्ड रीडर class की हेल्प से बफर्ड रीडर और input stream reader, input stream reader की हेल्प से कैसे user input लेंगे। So thank you for watching this video. अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक करो, वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.